नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel brain three sixty general knowledge में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं के टॉप टेन current affairs से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर जो सभी प्रकार की प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है।
चौबीस january
इसलिए मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज से लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दें। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं।
नंबर एक, ग्रीनपीस इंडिया की हालिया रिपोर्ट के अनुसार भारत का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है? इसका सही आंसर है option A Jharia. Greenpeace India नामक एन जी ओ द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार झारखंड का झरिया शहर भारत का सबसे प्रदूषित शहर है। इस सूची में दूसरे स्थान पर झारखंड का ही धनबाद शहर है। इस रिपोर्ट के अनुसार देश के दस सबसे प्रदूषित शहरों में से छह शहर उत्तर प्रदेश के हैं। मिजोरम का लुंगलेई शहर देश का सबसे कम प्रदूषित शहर है। इसके लिए ग्रीनपीस इंडिया ने केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड का डाटा इस्तेमाल किया है। क्वेश्चन नंबर दो, निजी क्षेत्र के किस बैंक ने ए टी एम से कार्डलेस कैश निकासी सुविधा शुरू की है? इसका सही आंसर है option B I C I C I bank. Bharat के निजी क्षेत्र के अग्रणी बैंक आई सी आई सी आई बैंक ने ए टी एम से कार्डलेस कैश निकासी सुविधा शुरू की है। यह सुविधा सभी आई सी आई सी आई ए टी एम पर उपलब्ध होगी। इस सुविधा का उपयोग करने के लिए ग्राहक को आई सी आई सी आई मोबाइल ऐप पर लॉगिन करके अस्थायी पिन बनाना होगा। इसके बाद ग्राहक ओ टी पी और पिन की सहायता से कैश निकाल सकता है। इसके लिए किसी कार्ड की जरूरत नहीं पड़ेगी। इस ट्रांजैक्शन की दैनिक सीमा बीस हजार रुपये है। क्वेश्चन नंबर तीन, हाल ही में जारी वैश्विक लोकतंत्र सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान मिला है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी इक्यावनवा। ब्रिटिश संस्थान the economics group द्वारा economic intelligence unit E I U की ओर से जारी दो हज़ार उन्नीस की सूची में भारत को इक्यावनवां स्थान मिला है। वैश्विक लोकतंत्र के सूचकांक में भारत पिछले वर्ष की तुलना में दस पायदान नीचे आ गया है। रिपोर्ट के अनुसार भारत में नागरिकों की लोकतांत्रिक स्वतंत्रता की स्थिति एक वर्ष में कम हुई है। इस सूची में चीन एक सौ तिरपनवें स्थान पर है, जबकि नॉर्वे शीर्ष पर और उत्तर कोरिया सबसे अंतिम एक सौ सड़सठवें स्थान पर है। क्वेश्चन नंबर चार, किस दिन प्रत्येक वर्ष सुभाष चंद्र बोस जयंती मनाई जाती है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए तेईस january. तेईस january दो हज़ार बीस को सुभाष चंद्र बोस की एक सौ तेईसवीं जयंती मनाई गई। नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्म तेईस january अठारह सौ सत्तानवे में हुआ था। दूसरे विश्व युद्ध के दौरान नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने सोवियत संघ, जर्मनी, जापान जैसे देशों की यात्रा की और ब्रिटिश सरकार के खिलाफ सहयोग मांगा। इसके बाद जापान में उन्होंने आज़ाद हिंद फौज की स्थापना की थी। उन्होंने जर्मनी में आज़ाद हिंद रेडियो भी आरंभ किया था। यह माना जाता है कि अठारह अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस को एक विमान दुर्घटना में उनकी मृत्यु हो गई थी।
क्वेश्चन नंबर पाँच, हाल ही में किस देश ने दक्षिण एशिया क्षेत्र में पहली बार ई पासपोर्ट सुविधा आरंभ की है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी बांग्लादेश। बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने बाईस january दो हज़ार बीस को देश के नागरिकों के लिए ई पासपोर्ट सुविधा आरंभ की। बांग्लादेश दक्षिण एशिया में यह सुविधा आरंभ करने वाला पहला देश बन गया है जहां इलेक्ट्रिक पासपोर्ट सेवा दी जाती है। बांग्लादेश में उनहत्तर पासपोर्ट केंद्रों द्वारा ई पासपोर्ट उपलब्ध कराए जाएंगे। ई पासपोर्ट में इलेक्ट्रिक चिप के माध्यम से पासपोर्ट धारक की जानकारी स्टोर की जाती है तथा पारंपरिक पासपोर्ट की तुलना में अधिक सिक्योरिटी फीचर लगाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर छः, विदेश मंत्री एस जयशंकर ने किस देश में बाईस january दो हज़ार बीस को महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन किया? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी नाइजीरिया। विदेश मंत्री एस जयशंकर और नाइजीरिया के राष्ट्रपति मेहमादाओ इसोफो ने संयुक्त रूप से महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन किया। महात्मा गांधी के एक सौ पचासवें जन्मदिवस पर अफ्रीका में आरंभ किया गया यह पहला कन्वेंशन सेंटर है। यह कन्वेंशन सेंटर एक विशाल, आधुनिक और पर्यावरण के अनुकूल सुविधाओं के रूप में डिजाइन किया गया है। एस जयशंकर भारत के पहले विदेश मंत्री हैं जिन्होंने नाइजीरिया की यात्रा की है। क्वेश्चन नंबर सात, किस देश ने हाल ही में ओजोन को नुकसान पहुंचाने वाले रसायन hydrochlorofluorocarbon H C F C one four one B को चरणबद्ध तरीके से समाप्त किया? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए भारत। मूलतः H C F C one four one B का इस्तेमाल फोम के निर्माण में किया जाता है। इसे कठोर पॉलीयूरिथेन फोम के निर्माण के लिए उपयोग में लाया जाता है। मंत्रालय द्वारा जारी बयान के अनुसार भारत ने ऊर्जा संरक्षण को बढ़ावा देने वाली पर्यावरण हितैषी प्रौद्योगिकी को अपनाने का ही रास्ता चुना है। इस पहल के साथ ही भारत दुनिया के उन चुनिंदा देशों में शामिल हो गया है जो गैर ओजोन क्षरण प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल कर रहे हैं, जिससे वैश्विक ताप वृद्धि पर नियंत्रण किया जा सके। ओजोन परत पृथ्वी के वायुमंडल की एक परत है जिसमें ओजोन गैस की सघनता अपेक्षाकृत अधिक होती है। ओजोन परत के कारण ही धरती पर जीवन संभव है। यह परत सूर्य से उच्च आवृत्ति के पराबैंगनी प्रकाश की तिरानवे से निन्यानवे प्रतिशत मात्रा अवशोषित कर लेती है, जो पृथ्वी पर जीवन के लिए हानिकारक है। क्वेश्चन नंबर आठ, हाल ही में वैज्ञानिकों ने किस देश के मच्छरों में पाए गए एक नए वायरस को यदा यदा वायरस का नाम दिया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया। यह एक अल्फा वायरस है। Alpha virus positive sense single strand R N virus के एक जीनोम के साथ छोटे गोलाकार आवरण युक्त विषाणु होते हैं। यह वायरस के एक ऐसे समूह से संबंधित है जिनमें चिकनगुनिया वायरस और ईस्टर्न इक्वाइन इंसेफेलाइटिस वायरस जैसे अन्य अल्फा वायरस शामिल हैं। यह मुख्य रूप से मच्छरों द्वारा प्रसारित होते हैं। कुछ अन्य अल्फा वायरस के विपरीत यदा यदा वायरस मनुष्य के लिए कम खतरनाक हैं। क्वेश्चन नंबर नौ, दक्षिण अमेरिका के किस देश को हाल ही में G-77 समूह की अध्यक्षता दी गई है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी गुआना। गुआना दक्षिण अमेरिका में स्थित एक देश है। इसकी राजधानी जॉर्ज टाउन में स्थित है। गुआना की उनतालीस दशमलव आठ प्रतिशत जनसंख्या भारतीय मूल की है तथा चौबीस दशमलव आठ प्रतिशत लोग हिंदू धर्म के अनुयायी हैं। गुआना तेईस फरवरी उन्नीस सौ सत्तर को गणतंत्र बना था। इसका क्षेत्रफल दो लाख चौदह हजार नौ सौ सत्तर वर्ग किलोमीटर है। इसकी जनसंख्या सात लाख तिरासी हजार सात सौ उनहत्तर है। G-77 की अध्यक्षता दो हज़ार उन्नीस में फिलिस्तीन के पास थी। G-77 विश्व के विकासशील देशों का एक समूह है। यह संगठन हालांकि संयुक्त राष्ट्र के शेष समूह की अपेक्षा कम मजबूत है, किंतु विकासशील देशों के हितों को आगे रखने वाला संयुक्त राष्ट्र में यह सबसे बड़ा समूह है। इसके कार्यालय विश्व के कई शहरों में हैं, जिसमें जिनेवा, नैरोबी, रोम, वियना और वाशिंगटन डी सी प्रमुख हैं। G-77 समूह की मूल स्थापना सतहत्तर देशों ने मिलकर की थी। G-77 की स्थापना साल उन्नीस सौ चौंसठ में जिनेवा में की गई थी। क्वेश्चन नंबर दस, हाल ही में जारी वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक में भारत किस स्थान पर है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी बहत्तर। वर्ष दो हज़ार बीस के वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक में भारत ने आठ पायदान की छलांग लगाई है। सूचकांक में भारत का बहत्तरवां स्थान है। यह सूचकांक दुनिया के देशों को उनकी तरक्की करने, प्रतिभाओं को अपने साथ बनाए रखने और आकर्षित करने की उनकी क्षमता के आधार पर तैयार किया जाता है। इसी आधार पर इसकी रैंकिंग तैयार की जाती है। वैश्विक प्रतिभा के मामले में प्रतिस्पर्धा को मापने वाले इस सूचकांक में दुनिया के एक सौ बत्तीस देशों को शामिल किया गया है।